गुरुकुल की इस व्याख्यान माला में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं डॉक्टर पंकज कुमार मिश्र आप लोगों के सामने एक बार फिर से मृच्छकटिकम् की इस श्रृंखला को आगे बढ़ाने के लिए उपस्थित हूँ। मित्रों, हम लोग चतुर्थ अंक पढ़ रहे हैं। चतुर्थ अंक में वसंत सेना के जो भव्य महल हैं उसका डिस्क्रिप्शन हम लोग देख रहे हैं कि उस महल में जितने भी प्रकोष्ठ हैं, जितने भी अपार्टमेंट्स हैं, एक एक कमरा है, उसका अत्यंत सूक्ष्म चित्रण, हम जिसको तटस्थ वर्णन कहते हैं, a type of live commentary जिसको कह लें, वो वर्णन पा रहे हैं कि वसंत सेना जो गणिका है उस गणिका के गृह का वैभव क्या शानदार है। तृतीय प्रकोष्ठ में विदूषक प्रवेश करता है और विदूषक प्रवेश करने के बाद उस तृतीय प्रकोष्ठ की जो हालत देखता है, मैं अभी हालत मात्र प्रयोग कर रहा हूं, इसका मतलब ये नहीं आप समझे कि ये नेगेटिव इंटोनेशन है, अर्थात जो उसकी जो एक उपस्थिति उसके सामने है वो बड़ा ही आश्चर्यजनक है। और विदूषक के मुंह से सहसा निकल उठता है आश्चर्यम भो, वाह क्या आश्चर्य है कि इहापि तृतीय प्रकोष्ठे इमानि तावत् कुलपुत्र जनोपवेशन निमित्त विरचितान्यासनानि, कि मतलब इस तीसरे प्रकोष्ठ में ये कुछ आसन लगे हुए हैं और वो आसन जो है लोगों के बैठने के लिए बनाए गए हैं। लेकिन उसमें एक शब्द है कुलपुत्र, जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं। कुलपुत्र सामान्य रूप से जो श्रेष्ठ कुल में उत्पन्न बालक होते हैं उनके लिए प्रयोग किया जाता है कुलपुत्र। तो इसका यह अर्थ यहां पर हो गया कि वसंत सेनादि जो उस समय की प्रसिद्ध गणिकाएं थी, उन गणिकाओं के गृह में बड़े बड़े परिवार के बच्चे भी, बच्चा नहीं कहना चाहिए, बड़े बड़े परिवार के युवक भी आते होंगे वहां पर सुखोपभोग के लिए। और ऐसे लोग आते होंगे तो उनके वेलकम के लिए, उनके लिए चेयर्स, उनके लिए आसन आदि लगाए गए हैं। तो अभी आसन का डिस्क्रिप्शन नहीं है, केवल इतना मात्र है इमानी आसनानी, उपवेशन निमित्त विरचितानी आसनानी, यानी बैठने के लिए बनाए गए आसन। अब उसका डिस्क्रिप्शन होगा। कहते हैं कि अर्धवाचितम पाशक पीठे तिष्ठति पुस्तकम।
वाक्य के पहले अर्थ को ले लेते हैं। कहते हैं कि अर्धवाचितम, आधा पढ़ा हुआ, आधा बांचा गया, या आधी पढ़ी गई पुस्तक यहाँ रखी हुई है। कहाँ पर? पाशक पीठे। अब पाशक का जो मतलब है इसको समझ ले। पाश मतलब होता है पास, पासा। आप लोगों ने जब लूडो खेलते हैं या व्यापारी खेलते हैं, जो डाइस होता है जिसमें कि one two three four five six numbers होते हैं, तो ऐसे नंबर वाले जो पासे होते हैं उनको पासा, इसी पाशक शब्द से पासा निकला। और पाशक का एक सामान्य अर्थ हो गया जुआ। और जुए के पीठ यानी जुए जिस पर, जिस टेबल पे जुआ खेला जाता था, जुए खेले जाते होंगे, चेस खेले जाते होंगे, ऐस, उस टेबल के पीठ पर अर्थात उस टेबल के फ्लोर पे ये जो पुस्तक है, ये पुस्तक रखी पड़ी है और पुस्तक आधी पढ़ी हुई है। देखिए व्यवहार को पहले देखते हैं। इसका एक अर्थ यह हुआ कि उस प्रकोष्ठ में ऐसे आने वाले लोगों के लिए पुस्तक भी रखे जाते होंगे। आज से लगभग और लगभग 1600-1500 वर्ष पहले की इस सामाजिक अवधारणा को समझने की कोशिश कीजिए कि उस समय भी लोग पुस्तक पढ़ते थे और पुस्तक उसके कमरे में सजे सजाए जाते थे। आने वाले लोग उन पुस्तकों को निकाल करके पढ़ते होंगे, बीच में ही बुलावा किसी गणिका का आ जाता होगा तो आधी पढ़ी हुई पुस्तक उसी तरह से रख देते होंगे। आज भी हम लोग आधी पढ़ी हुई पुस्तक में आज हम मार्कर लगा लेते हैं। But sometimes suppose we are you know having some food on you know dining table, हम लोग बैठ करके खा रहे हैं और पुस्तक पढ़ रहे हैं और बातचीत के दौर में आधे पढ़े हुए को उल्टा पलट करके रख देते हैं। दृश्य यही है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि गणिका गृह में भी लोगों की सेवा के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए, और अगर जब तक आप वेट कर रहे हैं तब तक के लिए ऐसी पुस्तकें रखी जाती थी जिसे पुस्तक लोग पढ़ते थे और वो आधा आधी पढ़ी हुई पुस्तक वहाँ रखी हुई है। मित्रों, अनुवाद में केवल न फंसे। अगर अनुवाद मात्र को हम कहें तो केवल इतना सा मात्र है कि देखिए इस जुए खेले जाने वाले टेबल के ऊपर में आधी पढ़ी हुई पुस्तक रखी है, हो गया, अगले सेंटेंस में चले जाएँ। नो, <coughs> हमारा कंसर्न यहाँ पर अर्धवाचितम है, हमारा कंसर्न यहाँ पर पुस्तकम है और हमारा कंसर्न यहाँ पर पाशक पीठे है। तीनों एकदम लग रहा है कि जो आज का समाज हो, आज का घर हो, आज की व्यवस्था हो, किसी भी ऐसे ऑफिस में आप चले जाएँ जहाँ पर कि हमें प्रतीक्षा करनी होती है तो वेटिंग रूम में आप पाएँगे मैगजीन है, किसी भी रिसेप्शन में चले जाएँ मैगजीन है, न्यूज़पेपर्स हैं, अच्छे कुछ अच्छे पढ़े जाने वाले कुछ नॉवेल्स होते हैं और वहाँ बैठ करके हम पढ़ते हैं और पढ़ने के बाद अगर कॉल आ गया अपनी मीटिंग का तो उसको उसी तरह से छोड़ के चले जाते हैं।
तो उसकी एक सजीवता है, अर्थात इससे पहले कोई व्यक्ति, विदूषक से भी पहले कोई व्यक्ति उस कमरे में आया होगा, उसने प्रतीक्षा की होगी, प्रतीक्षा के क्रम में उसने, उन्होंने उस पुस्तक को पढ़ा होगा। अब रही बात अब पुस्तक की बनावट की बात, क्योंकि हमारे सामने जो प्राचीन पुस्तक उपस्थित हो रहे हैं वह किस रूप में उपस्थित होते हैं? मैन्युस्क्रिप्ट फॉर्म में। एक एक लीफ आप अलग निकालते हैं। तो जिस प्रकार यहां डिस्क्रिप्शन है, इससे हम एक एज्यूम कर सकते हैं कि उस समय भी बाइंडिंग होती होगी। अदरवाइज मैन्युस्क्रिप्ट के अगर एक लीफ को ऐसे पलट के रख देंगे तो हवा के झोंकों में वो मैन्युस्क्रिप्ट के पेज उड़ करके गिर सकते थे। इसलिए हम यहां ऐसा अनुमान करते हैं कि आज की तरह हार्ड बाउंड या आज की तरह पेपर बैक सिस्टम में बुक्स तो नहीं परिकल्पना करेंगे, नहीं तो कहीं ना कहीं गांठ बांध करके या पेज को पलटने की ऐसी व्यवस्था होगी जिस प्रकार की वो व्यवस्था में वह पुस्तक सुरक्षित रहती होगी, इस रूप में वहां पर हम उस पुस्तक की परिकल्पना कर रहे हैं। क्योंकि टेबल पे ओपनली इस प्रकार पुस्तक रखी ही नहीं जा सकती मैन्युस्क्रिप्ट फॉर्म में, तो डे टू डे लाइफ में लोगों को पढ़ने के लिए इस प्रकार के पुस्तकों को बांध करके पुस्तकों में एक बाइंडिंग की व्यवस्था होगी, जो इस वाक्य से हमें ज्ञात होता है। दूसरी ओर दृष्टि जाती है विदूषक की कि एतच्च स्वाधीन मणिमय सारिका सहितम पाशक पीठम। अब एक जगह ऐसा लग रहा है कि आधा खेल खेल करके छोड़ दिया गया हो, जैसे चौपर हो या जैसे लूडो हो या जैसे चेस हो, हमने बिछा करके आधा खेला हो छोड़ गया हो। क्यों क्यों क्या कह रहा है? कह रहा है एतच्च पाशक पीठम। और ये देखो, ये और एक जुए का टेबल है, द्यूत का टेबल है, अर्थात खेल खेले जाने का टेबल है। लेकिन वो टेबल है कैसा? तो स्वाधीन मणिमय सारिका सहितम। अब पहले लिखिए सारिका सहितम। सारिका मेना को कहते हैं, जो हमारे एक बर्ड्स होते हैं, है ना, वो मेना ब्लैक कलर की जो फुदकती रहती है, तो उस मेना सहित यानी मेना से युक्त। अब ये सजीव नहीं है, कहते हैं मणिमय अर्थात मणि निर्मित, स्वाधीन मणि निर्मित, अपने अधीन। अब स्वाधीन का मतलब यहां पर हम डिक्शनरी पर एक शब्द ना लेंगे कि वो जिसको हम खुद मुख्तार कहते हैं शब्द उर्दू में, वो नहीं है। स्वाधीन का मतलब यहां पर केवल इतना मात्र है कि मानो अपने से निर्मित, मानो एक एक आर्टिफिशियल वे में जो हम जब खेलते हैं कोई गेम, सपोज कीजिए चौपड़, तो गांव घर में आप जाएंगे तो वहां पर उनके पीसेज नहीं होते, चेसमैन वहां पर नहीं होते। क्या करते हैं कि पत्थर के टुकड़ों को ही मान लिया जाता है कि ये हाथी है, ये घोड़ा है, ये प्यादा है और ये राजा है आदि।
तो इसी तरह से मानो अपने से ही मणि से बनाए गए जो मेनाओं का जो चेसमैन है या जो कैरेक्टर है, उस कैरेक्टर से युक्त ये पाशक पीठम है। अर्थात ऐसा लग रहा है कि कोई चाल चली होगी, चाल में जो कैरेक्टर है वो मेना है और वो अधूरी चाल चलने के बाद उसी तरह से वो टेबल जो है वो सजा हुआ है। अगेन मैंने कहा कि देखिए ये लाइव डिस्क्रिप्शन है, अनुमान कीजिए केवल। इमे चापरे मदन संधि विग्रह चतुरा विविध वर्णिका विलिप्त चित्र फलकाग्र हस्ता इतस्ततः परिभ्रमंती गणिका वृद्ध विटाश्च। अब इसको समझे पहले। अपरे किसी और जगह पे क्या दिखाई दे रही है? हम शब्द लेते हैं गणिकाह, वृद्ध विटाह और चेट चेटी शब्द भी आएगा, परिभ्रमंती। जो ऐसे वृद्ध चेट चेटी हैं, जो वृद्ध गणिका हैं, जो वृद्ध विट हैं, वो इतस्ततः परिभ्रमंती, इधर उधर टहल घूम रहे हैं। लेकिन कैसे? कहते हैं मदन संधि विग्रह चतुराह, अर्थात मदन यानी काम, काम यानी वही प्रेम भाव जो होते, काम व्यापार, प्रेम व्यापार में जो संधि और विग्रह कराने में चतुर, किसी में लड़ाई लगानी हो किसी के प्रेम में या किसी के प्रेम में दोस्ती करवानी हो, तो ऐसे लड़ाई और झगड़े करवाने में जो माहिर, निपुण, पटु, कुशल, चतुर जो चेट चेटी हैं, या ऐसी गणिकाएं जो कि वृद्ध हो गई हैं, या ऐसे विट जो अब काम के नहीं रह गए अर्थात वृद्ध हैं, वे विविध वर्णिकावलिप्त चित्र फलकाग्रहस्ता, अर्थात विविध वर्णों से बनाए गए चित्र को, फलक, चित्र के फलक को अर्थात पोर्ट्रेट को अपने हाथ में लेकर के इधर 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 उधर घूम रहे हैं। हमें ऐसा लग रहा है कि पार्ट ऑफ ये एक विज्ञापन है। विज्ञापन इन द सेंस, एक गणिका महल है, उस गणिका में कई सारी गणिकाएं होंगी, उन्हीं गणिकाओं में से उनके उस पोर्ट्रेट पे गणिकाओं के चित्र बने होंगे ताकि आने वाले जो ग्राहक होंगे वे चित्र उनको दिखाए जाते होंगे और उन चित्रों को देख करके अपने अपने ढंग से ये लोग अपने गणिकाओं का चयन करते होंगे। तो इस रूप में ये जो बूढ़े लोग हैं, जिन लोगों में अब वो सामर्थ्य नहीं रह गया कि ज्यादा भागदौड़ कर सकें, गलियों में चौराहों में जाकर के आवाज लगा के लोगों को बुला सके, तो ये बेचारे लोग यहां आकर के ये ये काम कर रहे हैं।
तो वो उस घर का वर्णन हो गया, जैसे मैंने एक सिंपल शुरू में इंट्रोड्यूस जब किया था तो मैंने कहा था कि it's type of drawing room. आदि शतु भवती। विदूषक कहता है कि ठीक है, ये तीसरा प्रकोष्ठ भी हमने देख लिया, अब आप बताएं आगे क्या करना है, आदेश दें। तो चेटी कहती है एतु एतु आर्य, आर्य चिंता ना करें, आए मेरे पीछे पीछे आए, इमं चतुर्थम प्रकोष्ठम। अब ये लीजिए, ये चौथा कमरा है, चतुर्थ प्रकोष्ठ है। प्रविशतु आर्य, आर्य हे आर्य विदूषक, आप इसमें प्रवेश करें। इस कमरे को भी देख लें, इस कमरे को भी एक नजर डाल लें। मित्रों देखिए, ये जो व्यवहार है ये कोई नूतन व्यवहार नहीं है। हम आप लोग भी अपने अतिथियों को अपने घर का दर्शन कराते ही हैं कि ये मेरा मास्टर बेडरूम है, तो ये हमारा ड्राइंग रूम है, ये डाइनिंग रूम है, ये किचन है, तो ये इस कमरे में हमने स्टडी रूम बना रखा है, ये दूसरा कमरा है सोने का या तीसरा कमरा है सोने का, ये जो पोर्ट्रेट है ये हमने खरीदा कहाँ, तो कश्मीर में, तो ये हमने खरीद के लाया है केरल से, आदि। ये सारी चीजें जो आम मानवीय मनोविज्ञान है उनकी प्रस्तुति करते ही रहते हैं। तो उस काल में भी इसी प्रकार का है कि भाई एक नया व्यक्ति आया है, उस नए व्यक्ति को जिनको कि मिलना है प्रमुख गणिका वसंत सेना से, उस वसंत सेना के घर द्वार आदि का दर्शन कराया जा रहा है। तो ये चौथे कमरे को भी सर आप देख लें। विदूषक प्रवेश करता है, फिर वही उनकी मनोदशा, आश्चर्यम भो, आहा आश्चर्य है, इहापि चतुर्थे प्रकोष्ठे, इस भी इस चतुर्थ प्रकोष्ठ में। अब ये जो कमरा है ये ऐसा लग रहा है कि ये इनका म्यूजिक रूम है। देखिए हर एक चीज की अलग अलग व्यवस्था है। अब क्यों म्यूजिक रूम है, तो जितने भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनका डिस्क्रिप्शन है। कहेंगे कि ये देखो ये बांसुरी है, तो ये मृदंग है, तो ये मंजीरा है, तो ये वीणा है, आदि आदि। कहना केवल इतना मात्र है, लेकिन उस मृदंग को या उस मंजीरे को या उस बांसुरी को या उस वीणा को इंट्रोड्यूस करने के लिए जिन शब्दावली का प्रयोग है, जिन विशेषणों का प्रयोग है और जिन उपमाओं का प्रयोग है, वह उपमा उस समाज का साक्षात चित्र हमारे सामने उपस्थित करता है। कैसे? तो ये देखिए, कह रहे युवती कर ताड़िता जलधारा इव गंभीरम नदंति मृदंगाः। सिंपल लीजिए कि मृदंगाः नदंती, ये जो मृदंग है ये मृदंग आवाज कर रहा है। कैसे? युवती कर ताड़िता, अर्थात युवतियों के हाथों से पीड़ित, अर्थात पीटी जात, पीटे जाते हुए ये मृदंग आवाज कर रहे हैं, ध्वनि कर रहे हैं।
कैसी आवाज आ रही है? तो कह रहे जलधरा इव गंभीरम, जलधर बादल की तरह गंभीर आवाज। अर्थात जिस प्रकार बादल बरसने से पहले एक गर्जना करते हैं, मानो उसी प्रकार की गंभीर गर्जना से युक्त इस मृदंग की आवाज आ रही है, मृदंग बज रहे हैं। लेकिन एक और प्रमुख तत्व इसमें जुड़ गया, युवती कर ताडिता, अर्थात युवतियों के हाथों से बजाई जाती हुई, बजाए जाते हुए मृदंग। अर्थात प्राचीन काल में स्त्रियां भी वाद्य यंत्र बजाती थीं। प्रायशः इस प्रकार का वर्णन हमें प्राप्त नहीं होता, होता भी है तो अपवाद में किसी का नाम ले लिया जाता, अन्यथा आज भी हम देखते हैं, आज हमारे समाज में महिलाएं जो है हारमोनियम, सारी चीजें, guitar and all everything they are playing. हमारे लिए, इस समाज के लिए ये सारे के सारे एक परिवर्तन है। लेकिन आज से 50-60 वर्ष के समाज का आप चित्रण पाएंगे तो उसमें युवतियां आपको हारमोनियम बजाते हुए या गिटार बजाते हुए या ढोल और तबला आदि बजाते हुए नहीं दिखती हैं, और ना ही उसका हमें किसी प्रकार का डिटेल डिस्क्रिप्शन मिलता है। अगर मिलता है तो कहीं हमें वो एक्सेप्शन के फॉर्म में, एक अपवाद के रूप में हमें वर्णन मिलता है। हाँ, युवतियां नृत्य करती थीं और युवतियां नृत्य करती थीं, युवतियां गाती थीं, इसका वर्णन हमें मिल रहा है आवेदात, वैदिक काल से ही हमें प्राप्त होने शुरू हो जाते हैं। और खास करके जो अप्सरादि जिनका वर्णन आते हैं वो संगीत में और नृत्य में माहिर होती थीं। राजकुमारियां संगीत नृत्य नृत्य में निपुण होती थीं। आप देखिए जो मदनिका है वो मदनिका नृत्य निपुणा नारी है, वो मदनिका गान के सारे तत्वों को, मूर्छना आदि सारे तत्वों को जानती है मदनिका। लेकिन वाद्य यंत्र को बजाने के लिए स्त्रियों का उल्लेख हमारे साहित्य में, हमारे इतिहास में प्राप्त नहीं के बराबर होता है। यह मृच्छकटिकम् है जब यो जो स्रोत रूप में हमारे सामने कहता है कि युवती कर ताड़िका मृदंगा, युवतियों के हाथों से बजाए जाने वाले ये मृदंग जो है वो बादल की तरह गंभीर आवाज कर रहे हैं। अर्थात युवतियां मृदंग बजाती होंगी, युवतियां मृदंग बजाती थीं। क्षीण पुण्या इव गगनात् तारका निपतन्ति कांस्य ताला, कांस्य ताल, कांसे के बने हुए ताल यंत्र, आज जिसे हम मंजीरा कहते हैं, छोटे से पीतल के कांसे के बने हुए होते हैं, रस्सी से बंधे हुए, ऐसे ऐसे बजाते हैं, वो मंजीरा है। तो कहता है कि कांस्य तालाह, अब ये जो मंजीरे हैं, ये मंजीरा है, कैसा है? क्षीण पुण्या इव गगनात् तारका निपतंति कांस्य ताला, कि जिस प्रकार पुण्य के क्षीण हो जाने पर आकाश से गिरने वाले तारे गिर रहे हैं, उसी प्रकार ये मंजीरे गिर रहे हैं। अर्थात मंजीरे की आवाज सुनाई पड़ रही है, या अर्थात मंजीरे के गिर जाने के कारण आवाज सुनाई पड़ रही है। लेकिन मूल विषय देखिए, आज भी अपने यहां तारों का टूटना एक माना जाता है कि देखने पर क्या होता है या आदि आदि, और तारे को टूटने को देखने कहीं कहीं एक रोमांटिक वर्ल्ड में बड़ा अच्छा माना जाता है। ये भी चीजों को हमें देखना है। प्राचीन काल में भी आकाश में, आकाश से तारे टूट कर गिरते थे और लोगों के लिए वो एक दृश्य चित्र बनता था, लेकिन उसके नेपथ्य में दे दिया कि वे आकाश के तारे तभी टूट करके गिरते हैं जब उनके पुण्य क्षीण पर जाते हैं। अस्तु क्षीण पुण्य आदि शब्द उतना विवेच्य नहीं है, लेकिन <clears throat> मूल विषय विवेच्य यहां पर है कांसे का जो ताल यंत्र है अर्थात मंजीरा। तीसरी ओर मधुकर विरुतमिव मधुरम वाद्यते वशः। मधुकर अर्थात भ्रमर, भ्रमे भ्रमर के जो विरुत हैं अर्थात गुंजार हैं, उस गुंजार के समान मधुरम वाद्यते वशः। वशः यहां पर बांसुरी के लिए फ्लूट, अर्थात जिस प्रकार मधुकर के गुंजार होते हैं, मधुर होते हैं, उसी प्रकार ये बांसुरी बजाई जा रही है मधुर स्वर में। मृदंग, मंजीरे, बांसुरी, इनकी चर्चा हो गई। इयम अपरा ईर्ष्या प्रणय कुपित कामिनीव आकारोपिता कर रुह परामर्शेन सार्यते वीणा। अब देखिए कह रहा है कि अपरा दूसरी ओर ईर्ष्या प्रणय कुपित कामिनीव, अर्थात ईर्ष्या और प्रण ईर्ष्या के कारण प्रेम में रूठी हुई कामिनी यानी प्रेमिका नायिका की तरह ये जो वीणा है वो कररुह परामर्शेन, हालांकि कररुह कहते हैं नाखून को, तो नाखून के परामर्श से वीणे को, वीणा को ठीक किया जा रहा है, यानी वीणा के तार को खींचा जा रहा है, अर्थात वीणा के सुर को मिलाया जा रहा है। जिस प्रकार नायिका कुपित हो जाती है, प्रेमिका कुपित हो जाती है और उस कुपित, कुपित उस ईर्ष्या में रूठी हुई नायिका को हस्तस्पर्श से सहला करके उनको अपने समीप खींचा जाता है, मानो उसी प्रकार से यह जो वाद्य यंत्र वीणा है उस वीणा के उस तार को अपने हाथ के परामर्श से अर्थात हाथ के द्वारा इसके तार के सुर को मिलाया जा रहा है। मित्रों, मैंने शुरू में ही कहा था, मूल बातें यह कही थी कि केवल यह कहा जा रहा है कि यहां यह वाद्य यंत्र है, यह वाद्य यंत्र है, यह वाद्य यंत्र है, यानी recognition of the dramatist, the poet is introducing these instruments, musical instruments, जिसमें मृदंग है, मंजीरा है, बांसुरी है, वीणा आदि हैं, लेकिन उनकी जो प्रस्तुति है वो बड़ा ही सुंदर है। वहां पर एक सुंदर कवित्व है और उस कवित्व के साथ साथ समाज हमारे साथ चल रहा है। आगे देखिए क्या कह रहा है, इमा अपराह।
और ये देखो, ये दूसरी ओर, कुसुम रसमत्ता इव मधुकर्योति मधुरम प्रगीता गणिका दारिका नृत्यन्ते। अभी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स की चर्चा हो रही थी, अब नृत्य की चर्चा आ रही है कि गणिका दारिका नृत्यन्ते, गणिकाओं की जो पुत्रियाँ हैं वे नृत्य कर रही हैं। कैसे? कह रहे कुसुम रस मत्ता मधुकर्य इव, कुसुम रस के पान कर लेने के बाद मधुकरी जिस प्रकार अत्यंत मधुर गान पूर्वक नृत्य करती हैं, मानो उसी प्रकार ये गणिका दारिका जो है वह नृत्य कर रही है। अब देखिए, इस गणिका दारिका के नृत्य से तात्पर्य है कि ये युवतियाँ हैं, यानी ये बच्चियाँ बड़ी हो गई हैं। क्यों? क्योंकि कुसुम रस मत्ता एवं मधुकर यह कहा जा रहा है, और यह श्रृंगारिक अभिव्यक्ति है। श्रृंगारिक अभिव्यक्ति यानी सौंदर्य के उस रूप का है जिसमें युवतियाँ आकर्षण का केंद्र बनती हैं। तो ऐसी जो गणिका की दारिका है, गणिका की जो पुत्रियाँ हैं, अर्थात उस आ, महल में रहने वाली जितनी भी गणिकाएँ होंगी, कई ऐसी गणिकाएँ होंगी जिनकी बेटियाँ होंगी, वो भी वहीं रहते होंगे, तो वो यहाँ पर नृत्य कर रही हैं, लेकिन गान के साथ। और नाट्यम पाठ्यन्ते सश्रृंगारम, और साथ ही इनको नाटक यानी अभिनय की शिक्षा दी जा रही है। अभिनय की शिक्षा से तात्पर्य है कि ये अभिनय सीख रहे हैं। कैसे? सश्रृंगारम, श्रृंगार पूर्वक अभिनय सीख रही हैं, हाव भाव के साथ, आँखों का मटकाना, भवें को टेढ़ा करना, सौंदर्य एक हास पूर्वक सौंदर्य करना, तिरछा देखना आदि जो ये श्रृंगारिक अभिनय है, कुटिल मुस्कान देना, ये सारे के सारे अभिनय इनको पढ़ाए जा रहे हैं, सिखाए जा रहे हैं। और अपवल्गिता गवाक्षेषु वातम गृह्णन्ति सलिल गगर्य, और जो सलिल यानी जल से भरी हुई गगरी, आज हम लोग गगरी शब्द कहते हैं मित्रों, ये गगरी शब्द Sanskrit का है, उसी का प्रथमा बहुवचन जो है स्त्रीलिंग में नदी की तरह नद्यः, तो गगरी गगर्यः यानी सलिल गगर्यः, अर्थात जल से जो पूर्ण गगरी है, यानी जो घट है, जो वाटर पॉट है, ऐसे जो ये घट हैं वे गवाक्षेषु खिड़कियों से जो आने वाली हवा है उन हवा से यह पूर्ण हो रही है। अर्थात खिड़की आदि के आगे पीछे इस तरह की गगरियाँ रखी होंगी जिसमें जल भरे होंगे और उस जल में हवा के झोंके लगते होंगे, तो एक सुंदर ध्वनि उत्पन्न होती हो गई होगी उस वातावरण में। और देखिए, इसी से जल तरंग की अवधारणा हम पाते हैं। उस काल में भी यह चिंतन है कि जो जल से पूर्ण घट है, उस घट से अगर हवा का झोंका क्रॉस करेगा तो उसे एक सुमधुर ध्वनि उत्पन्न होगी। एनीवे ये सारा वर्णन उस चौथे प्रकोष्ठ का था। विदूषक कहता है कि ठीक है मैडम, ये तो चौथा प्रकोष्ठ हमने देख लिया, आदेश तो भवती। अब आप हमें अगला आदेश दें कि अब क्या करूँ मैं? तो चेटी कहती है, चिंता ना करे विदूषक जी, अभी बहुत कुछ बाकी है। एतु एतु आर्य, आप आए, इमं पंचमम प्रकोष्ठम। ये जो है, ये फिफ्थ अपार्टमेंट है, फिफ्थ रूम है, प्रविशतु आर्य, आप इस कमरे में प्रविष्ट करें। अब इसमें देखिए क्या है, इस रूम को क्या कहें। ये ऐसा लग रहा है कि जो किचन के पास का जो ग्रोसरी रूम होता है, जिसमें हम अपने साग, सब्जी, चावल, आलू आदि ये सारा रखते हैं, तेल, पानी, अब मैं भी कह सकते हैं कि यह किचन हो। अब इसका वर्णन देखिए। आश्चर्यम भोः इहापि पंचमे प्रकोष्ठे यम दरिद्र जन लोभोत्पादन कर आहरति उपचितः हिंगुतैल गंध। अयम अर्थात यह जो पांचवा प्रकोष्ठ है, इस पांचवें प्रकोष्ठ में दरिद्र जन लोभोत्पादन कर, अर्थात जो निर्धन गरीब लोग होते हैं, ऐसे गरीब और निर्धन लोगों में लोभ उत्पन्न करने वाला हिंगु तैल गंध उपचित हिंदू हिंगु तैल गंध। हिंगु हिंगु यानी जिसे आज हम हींग कहते हैं। मित्रों, हींग सभी जानते होंगे कि हींग के तैल से जो तैल के गंध वाला यह जो पांचवा प्रकोष्ठ है, जो कि मानो दरिद्र लोगों के मन में लोभ उत्पन्न कर, कर रहा है, उनके भूख को बढ़ाने वाला यह हिंगू तेल का गंध इस कमरे में व्याप्त है। विविध सुरभि भूमोद्गारैर्नित्यं संताप्यमानं निःश्वसतीव महानस द्वार मुखैः। पहले ही कह दिया था कि ये ऐसा लग रहा है कि किचन है, क्यों किचन है? तो महानस द्वार मुखैः। महानस कहते हैं रसोई घर को। रसोई घर के जो द्वार रूपी जो मुख है, अर्थात रसोई घर का जो गेट है, उस गेट को मानो मुख कह दिया गया। विविध सुरभि भूमोद्गारैः नित्यम संताप्यमानम, यानी विविध प्रकार की खुशबू के से जो नित्य, उस खुशबू के उद्गार से जो नित्य पीड़ित किया जाने वाला जो यह है, यह महानस का मानो द्वार है। अर्थात इस गेट से, रसोई घर के गेट से विविध प्रकार के खुशबू जो है वो उत्पन्न हो रहे हैं। मित्रों, पांचवें प्रकोष्ठ का भी वर्णन हम लोग आगे अपने इस व्याख्यान श्रृंखला में देखेंगे। बड़ा ही इंटरेस्टिंग मतलब ये हम वर्णन देख पा रहे हैं। एक एक चीज कहाँ क्या सजा करके रखा गया, उन सबकी क्रिया प्रक्रिया और प्रतिक्रिया की अभिव्यक्ति हो रही है।
आप लोगों ने ध्यानपूर्वक सुना। मेरे जो इस व्याख्यान है, इस व्याख्यान के ऊपर आप यदि संभव हो तो टिप्पणी करें, ताकि टिप्पणी करने से मैं और और अधिक नूतन विषय को इसमें आपके सामने उपस्थित कर सकूं। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।